Hi friends, welcome to GRS technical. लेकर मैं आ गया हूँ राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय नवरत्न Current Affairs. आज का पहला प्रश्न है, भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ किस राज्य में पाया गया है, देखा गया है? तो ये असम में। असम की राजधानी है दिसपुर, राज्यपाल हैं जगदीश मुखी, मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। नेक्स्ट प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तुर्कमेनिस्तान में भारतीय राजदूत कौन नियुक्त हुए हैं? तो डॉक्टर विधु पी नायर। जो भी सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं उन्हें ये प्रश्न अलग से लिख लेना चाहिए। तुर्कमेनिस्तान के राजदूत कौन है? तो डॉक्टर विधु पी नायर। अब तो याद भी हो गया होगा, भूलिएगा नहीं। भानु जयंती किस राज्य में मना? तो ये मनाया जाता है सिक्किम में, और सिक्किम की राजधानी है गंगटोक, राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद और मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। अच्छा, भानु जयंती जो है ये क्यों मनाया जाता है? तो ये एक प्रसिद्ध कवि हैं भानु, जो नेपाली में रामायण के रचना कर चुके हैं और नेपाली भाषा इनका काफ़ी अच्छा है, जिसमें अनेकों कविताएं इन्होंने लिखा। इन्हीं के याद में भानु जयंती सिक्किम में मनाया जाता है। बीसीसीआई ने अंतरिम सीईओ किसे बनाया है? तो हेमांग अमीन को बनाया है। इलाइट्स एक्सीलेंस अवार्ड 2020 किसे मिला है? छत्तीसगढ़ को। छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर, प्रस्तावित राजधानी अटल नगर, राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके, मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। प्रश्न संख्या छः, ईरान ने किस देश को चाबहार रेल परियोजना से बाहर किया है? तो भारत को। तो भारत के लिए ये दुखद समाचार है, ईरान ने भी भारत को बाहर कर दिया है। किस परियोजना से? चाबहार रेल परियोजना से। और नेपाल ने भी भारतीय प्राइवेट जितने भी न्यूज़ चैनल हैं उनको बैन कर दिया है। दो दो झटका लग चुका है भारत को। ए सॉन्ग ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो रस्किन बॉन्ड। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, song of India Ruskin Bond, याद कर लीजिएगा। अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग डिवाइस शुद्ध को कौन बनाया है? तो आईआईटी कानपुर। कानपुर अभी देश में छाया हुआ है, दिमाग में चढ़ गया है बहुत लोगों का और मानसिक प्रताड़ना भी दे रहा है।
कर्म करे कोई और, सजा भुगते देश वाले। ऐसे ऐसे कहानी उत्तर प्रदेश में निकल के आते हैं कि मानसिक संतुलन खो बैठता है, सर दर्द करने लगता है। मैं तो यही कहूँगा, योगी से संभल नहीं रहा राज तो मुख्यमंत्री का पदभार मुझे सौंप दे, मैं उत्तर प्रदेश को सोने की चिड़िया वाला उत्तर प्रदेश बना दूंगा। पोलैंड के प्रेसिडेंट कौन बने हैं? आंद्रेज डूडा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। सही बता रहा हूँ, उत्तर प्रदेश का ना बहुत सर दर्द करता है यार, उफ टू मच, वहाँ पे बहुत कुछ है। अच्छा, तो आज का नवरत्न का आखिरी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। पोलैंड के प्रेसिडेंट आंद्रेज डूडा को बनाया गया है। और आप लोग से निवेदन करूंगा कि हमेशा नेक रास्ते पे चलें, नेकी के पथ पे चलें, दीन दुखियों का सहायता जितना हो सके उतना करें और बड़ों का सम्मान, छोटों का आभार व्यक्त करें। और इसी के साथ हंसते मुस्कुराते रहें और देखते रहें आपका लोकप्रिय चैनल GRS Technical. कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।